नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया, हिस्ट्री लेक्चर राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा इम्तियाज अहमद की पुस्तक मध्यकालीन भारत एक सर्वेक्षण का। मैं मध्यकालीन भारत की बहुत सी पुस्तकों के रिव्यू कर चुका हूं। जो लोकप्रिय पुस्तकें हैं उसमें से यही पुस्तक रह गई थी जिसका मैंने रिव्यू नहीं किया है। तो इसमें 8वीं से 18वीं शताब्दी तक का इतिहास दिया गया है और लेखक का परिचय पीछे दिया गया है। प्राइस की बात करें तो दो सौ पचानवे रुपये की ये पुस्तक है, लगभग दो सौ पचास साठ रुपये में ऑनलाइन मिल जाती है। अब बात करेंगे कि किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, इसकी अच्छाइयाँ और कमियां क्या हैं। आप वीडियो पूरा देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि आपको ये पुस्तक लेनी है या नहीं लेनी है। पेपर क्वालिटी की बात करें तो पेपर क्वालिटी एवरेज है, लेकिन प्रिंटिंग अच्छी है, पढ़ने में आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चित्र वगैरह नहीं दिए गए हैं, हालांकि इसमें 12 मैप शामिल किए गए हैं। इसकी विषय सूची मैं आपको दिखा देता हूं, साथ साथ में कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको बताता चलूंगा। यहां से आप देख सकते हैं मध्यकालीन इतिहास के स्रोत, सिंध में अरब शासन, हर्षोत्तर भारत, भारतीय सामंतवाद, ये सारे टॉपिक्स इसमें दे रखे हैं, आप इसमें देख सकते हैं। 8वीं से 18वीं शताब्दी तक का इतिहास इसमें दिया गया है। अब मैं साथ साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताता चलूं कि इसमें बहुत सारे टॉपिक्स तो ऐसे हैं जो बहुत ही अच्छे तरीके से दिए गए हैं। जैसे यहां पर भारतीय तट और पुर्तगाली शक्ति, तो पुर्तगालियों का अधिकांश पुस्तकों में इससे अच्छा विवरण नहीं मिलता है, काफी अच्छा विवरण दे रखा है। इसके अलावा यदि मुगल साम्राज्य की बात करें तो मुगल साम्राज्य में मुगलकालीन समाज, संस्कृति और अर्थव्यवस्था, मुगल शासक और समकालीन जगत या मुगल शासकों की जो नीतियां हैं वो टॉपिक्स बहुत अच्छे दे रखे हैं। लेकिन वो अच्छे किन के लिए हैं, यदि आप यूपीएससी या स्टेट सिविल सर्विसेज की मेंस के एग्जाम की बात करें तो उसके लिहाज से बहुत अच्छा विवरण दे रखा है और समझने में बहुत ही आसान है। यानी उस प्रकार के प्रश्नों के लिए, डिस्क्रिप्टिव आंसर्स के लिए आपको बहुत फायदा देने वाले हैं इस प्रकार के टॉपिक्स। लेकिन साथ ही बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं, जैसे मुगल साम्राज्य की ही बात करूं तो बाबर और हुमायूं का इतना कम विवरण दिया गया है कि यदि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम में आपके वहां से प्रश्न आएंगे तो पूरी पूरी संभावना है कि आपके वो प्रश्न छूट जाएंगे यदि आप इस किताब के भरोसे रहते हैं तो। फिर आगे मैं कुछ और पॉइंट्स दिखा देता हूँ। लास्ट में विज्ञान और प्रौद्योगिकी कुछ परिशिष्ट दे रखे हैं और 12 मानचित्र दिए गए हैं। तो जैसा कि मैंने अभी विषय सूची बताते बताते आपको बताया कि इसमें बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो सिविल सर्विसेज के मेंस के एग्जाम के लिए अच्छे हैं, समझने में और प्रश्नों के उत्तर देने में काफ़ी फायदेमंद हैं। लेकिन यदि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम की यदि मैं बात करूं तो इसमें बहुत ही कम विवरण दिया गया है, यानी फैक्ट्स बहुत कम है। हालांकि किताब 650 पेज की है, लेकिन चूंकि 8वीं से 18वीं शताब्दी तक का इतिहास है तो आप ये मत मानिए कि ये पुस्तक बड़ी है, क्योंकि बहुत लंबे समय को कवर करती है। फिर इसमें एक कमी मुझे ये लगी कि विभिन्न प्रश्न पत्रों में आजकल हमने देखा है कि विद्वानों के कोटेशन देकर, जो इतिहासकार हैं उनके कोटेशन देकर प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसमें विभिन्न इतिहासकारों के मतों का बहुत ही कम प्रयोग किया गया है। जैसा कि आजकल हम पुस्तकों में देखते हैं, जितने भी मध्यकालीन इतिहासकार हैं उनके बारे में विवरण देते हुए वो अलग-अलग शासकों की या अलग-अलग घटनाओं की अपने तरीके से व्याख्या करते हैं, वो इसमें बहुत ही कम दिया गया है। तो उस लिहाज से मैं कहूँगा कि बहुत सारे क्वेश्चंस आपके छूट सकते हैं।
तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स इसमें अच्छे हैं, लेकिन यदि आप किसी एक पुस्तक की बात करें कि आपको एक पुस्तक लेनी है तो इससे बहुत सारी अच्छी पुस्तकें मार्केट में उपलब्ध हैं और उसमें से बहुत सारी पुस्तकों के मैंने रिव्यू किए भी हैं, तो आप उन पुस्तकों के लिए जा सकते हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम के लिए ये आप साढ़े छः सौ पेज भी पढ़ लेंगे और आपको ज़्यादा लाभ भी नहीं होगा। लेकिन यदि आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, मेंस के एग्जाम के लिए आपको कुछ टॉपिक समझने हैं, तो काफ़ी सारे टॉपिक्स इसमें अच्छे दे रखे हैं। हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि सभी टॉपिक्स अच्छे हैं, लेकिन समाज, संस्कृति, इस नीतियाँ, इस प्रकार के जो टॉपिक्स हैं, चाहे वो सल्तनत काल के हों चाहे मुगल काल के हों, वो काफ़ी अच्छे तरीके से दे रखे हैं। तो कुल मिलाकर मेरा मिक्स सा ओपिनियन है इस पुस्तक के बारे में, मिलीजुली प्रतिक्रिया आप मान सकते हैं कि वो पुस्तक अच्छी है, इसमें कोई विवाद वाली बात नहीं है, अच्छी पुस्तक है, प्रमाणिक पुस्तक है, लेकिन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस वाले एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और मेंस के एग्जाम के लिए यदि मैं बात करूं तो उसके लिए बहुत सारे टॉपिक्स इसमें अच्छे हैं, लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा कि मेंस के एग्जाम के लिए भी इससे अच्छी पुस्तकें मार्केट में उपलब्ध हैं। तो ये था मेरा रिव्यू इम्तयाज़ अहमद की पुस्तक मध्यकालीन भारत एक सर्वेक्षण का। मेरी राय में एक अच्छी पुस्तक है, लेकिन जिस प्रकार के एग्जाम्स आजकल हो रहे हैं उनके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। धन्यवाद।